तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे एक खतननाग जानवर नेवले के बारे में नेवला एक महासारी इस्तंदारी जानवर है नेवले को अंग्रेजी भाषा में मौंगोसी वैवेसल के नाम से जाना जाता है नेवले को सापो का जानी दुश्मन कहा जाता है नेवला लगभग पूरी दुनिया में ही पाया जाता है भारत में इस जीप को नौल नेवल घूस के नामों से जाना जाता है पूरी दुनिया में नेवले की लगभग तीस पिरजातियां पाई जाती है इन पिरजातियों में से कुछ पिरजातियां दिन के समय शिकार करती है तथा कुछ पिरजातियां रात के समय शिकार करती है मादा नेवले का गर्वकार लगबग दो महीने होता है मादा नेवला एक बार में तीन से चार बच्चों को जन्म देती है नेवले की उम्र लगबग 8-10 साल की होती है जब नेवले के बच्चे का जन्म होता है तो उसे दिखाई नहीं देता वह जन्म से अंधा होता है लेकिन जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ती है वह 15-20 दिन का हो जाता है तो उसे दिखाई देने लगता है जन्म के समय नेवले के बच्चे का वजन लगबग 32 किराम होता है तथा जब यह पैदा होता है तो इसके शरीर पर एक भी बाल नहीं होता नेवले 40 किलोमीटर गंटे की रफ़तार से दोड़ सकते है नेवलों की लंबाई 10 से 25 इंच तक होती है तथा 8 से 20 इंच उचे होते हैं और इनका वजन लगब 5 किलो तक हो जाता है नेवला अधिक तरसंतल इलाकों से ज्यादा पहाड़ी इलाकों में रहना पसंद करता है क्योंकि पहाड़ी इलाकों में यह अधिक शिकार करता है नेवला कभी भी रहने के लिए अपना घर नहीं बनाता बलकि यह चुए खर्गोस आधि के छोड़े हुए घरों में रहता है नेवला मासारी जानवर है यह कीडे मकोडे अंडे मेंडक साप आधि जीवों को खा जाता है नेवला समू में रहना पसंद करता है नेवले के शरीर पर साप के जहर का बेहदी कम असर होता है इसी वज़ेसे ये साप को असानी से मार देता है लेकिन कुछ लोगों का मानना ये है भी है कि ये है साप के जहर से बचने के लिए किसी घास का प्रियोग करता है क्योंकि अक्सर ये है देखा गया है कि नेवले साप को मानने के बाद तुरंट किसी घास की खोज में निकल जाता है और वह घास खाकर साप का जहर कम कर देता है नेवले के पंजे बहुत पतरनात होते हैं ये अपने पंजों के दुआरा ही अपनी वे अपने बच्चों की चार को नहीं खाता बल्कि शिकार का कुछ सापने बाकि सदस्यों के लिए घल ले जाता है नेवला अंडे को पत्थर मारकर तोड़ता है बल्कि जिस तरह इंसान अंडे को तोड़कर खाता है उसी फिरकार नेवले के एक लंभी पूँच होती है और इसके चार चोटे चो पोच भी होती है और इनके सरीर पर भूरे रंकी एक पर होती है तो फिरेंड सी एती कुछ जानकारी जो मैंने आपके साथ शेयर की अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को बिक कर देना